Hello friends, welcome back to own channel stock market funda में। अब यहाँ पे बात करने जाए पे अगले पॉइंट के बारे में, सी मेंबर्स पार्ट वन रख दिया होगा, नहीं देखा है भाई जाके देखिए, प्रॉपर समझाने की कोशिश की है मार्केट कैसा रह सकता है। और मेंबर्स एक बड़ी पॉइंट ध्यान से सुनना जो बोलने वाला हूं। यहाँ पे आपको बताया था वीकली एनालिसिस में कि निफ्टी यहाँ पे पुल बैक करेगा, और यस मैंने आपको समझा था कि निफ्टी पुल बैक करेगा। कोई मानता नहीं था कि यहाँ पे कोई विश्वास नहीं कर रहा था कि निफ्टी पुल बैक कर सकता है। मैंने आपको बताया था, मैंने निफ्टी का जीरो टू हीरो कॉल भी लिया था, ठीक है, बारह रुपये का सिर्फ एक लॉट लिया था और आज यहाँ पे दो हज़ार प्लस का प्रॉफिट है। ओके, तो यही मैं बस समझाना चाह रहा था कि निफ्टी पुल बैक कर सकता है। तो दोस्तों एक फर्स्ट पॉजिटिव संकेत है मेरी एनालिसिस का, ठीक है, कि पॉजिटिव एनालिसिस है जय सर की। सेकंड ये था कि पूरी दुनिया बोल रही थी कि एलआईसी की लिस्टिंग पॉजिटिव हो सकती है, लेकिन मैं बोल रहा था एलआईसी की लिस्टिंग नेगेटिव हो सकती है, ठीक है। आज देखोगे एलआईसी की लिस्टिंग नेगेटिव हुई, थोड़ा ऊपर जरूर गया, लेकिन स्टॉक बाद में 900 के नीचे क्लोजिंग दी। और मेंबर्स देखो ये सेकंड पॉजिटिव बात है कि मैंने बोला था कि भाई एलआईसी नीचे लिस्ट होगा, वो लिस्ट हुआ। और इतना स्ट्रॉन्ग कन्विक्शन से कौन बोल सकता है कि एलआईसी, ठीक है, 900 के बिलो, 900 के बिलो क्लोजिंग दे सकता है, वो भी मॉर्निंग के 10 बजे मैंने आपको बता दिया था, ठीक है। तब तो ये स्टॉक 901 904 पे ट्रेड करा था, I am sure आपको पता होगा, ठीक है, 901 904। तो मैंने आपको ये भी बता दिया था 900 के बिलो क्लोजिंग। तो ये मेंबर्स थर्ड एनालिसिस कितनी स्ट्रांग है खुद समझ सकते हैं। ओके, तो ये मेंबर्स कन्विक्शन है, मैं कोई फालतू की बात नहीं करता। अगर एक एक मान लो एक तुक्का होता है ना, ठीक है, एक बोलते हैं ना तुक्का होता है, तो भाई वो एक ही बार काम करता है, हर बार काम नहीं करता ना। ओके, तो ऑल इन ऑल मेंबर ये समझा रहा था कि मेरे भाई मेरी एनालिसिस जो है एसएमएफ के analysis one of the best है शेयर मार्केट के अंदर। क्लियर? होप आप समझ चुके होंगे अभी के लिए। अब फटाफट मुद्दे पे आ जाते हैं। अब दोस्तों ध्यान से सुनना, ये वीडियो एवरी टाइम के लिए हमेशा इंपॉर्टेंट होता है। पार्ट टू मिस मत करना कभी भी, जितना लेट आए पार्ट टू हमारा, लेकिन मिस मत करना, आप फंस सकते हैं अगर हमारी एनालिसिस नहीं देखते। I am sure आप एलआईसी जैसे IPO के अंदर सात आठ परसेंट क्रैश के अंदर फंस चुके होंगे। ओके, अब वो भी डिस्कस करेंगे क्या करने वाले हैं। देखो पहली बात, एफआई ने आज सेलिंग की है और इसका मीनिंग मेंबर्स क्या हो जाता है, आज एफआई ने सेलिंग की है तो मार्केट क्यों ऊपर गया, एक नल्ला पुल बैक कंसीडर कर सकते हैं। हालांकि मुझसे पूछे सर ये नल्ला पुल बैक था क्या, नहीं मेंबर्स ये नल्ला पुल बैक नहीं था। अगर नल्ला पुल बैक होता तो जो मिड कैप्स है आपको पौने तीन परसेंट ऊपर गए, दस दस परसेंट की सर्किट लगाई, मेरे भाई वो मिड कैप्स ऊपर नहीं जाते, सिर्फ निफ्टी ऊपर जाता, समझ रहे हो। और नल्ला पुल बैक होता तो दो बजे के बाद प्रॉफिट बुकिंग आती। देखो यहाँ पे ये कंटिन्यूसली ऊपर जा रहा है, ठीक है, तो दो बजे के बाद एक नेगेटिव प्रॉफिट बुकिंग आती। तो मुझसे पूछे तो क्या हुआ है, तो एक बात ये समझो मेंबर्स, भले एफआई ने बिकवाली की है, लेकिन ये लग रहा है कि शायद मार्केट में एक बॉटम बनता हुआ दिखाई दे रहा है, एक बेस बनता हुआ दिखाई दे रहा है।
समझ रहे हो? तो इसी की वजह से मैंने आपको यहाँ पे कुछ स्टॉक्स बताए थे मेरे भाई, आप यहाँ पे ऐसा हो तो एवरेज कर सकते हैं। अगर हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं है जाके जुड़िएगा और दूसरे मेंबर्स को भी सजेस्ट कीजिएगा कि एसएमएफ कितना बेस्ट है। ओके, तो जैसे कि देख सकते हैं Bajaj Finance आपको बता दिया था कि आप लॉन्ग टर्म के लिए ऐड कर सकते हैं, तो ये भी फोकस करना। और सेकेंड बात थिंग मेंबर्स, अब ध्यान से सुनना, मैंने आपको यहाँ पे बताया था Bajaj Finance ऐड कर सकते हैं। एक और बताना चाहूंगा ADANI WILMAR, ठीक है, ADANI WILMAR को भी आप ऐड कर सकते हैं फॉर अ लॉन्ग टर्म। अगर मान लो आपने मिस कर दिया है, इसको ऐड कर सकते हैं। एज अ डिस्क्लेमर, मेरे क्लाइंट के पोर्टफोलियो में था, मैंने ऊपर के लेवल से कुछ प्रॉफिट बुकिंग की थी, लेकिन अब मैं फिर से यहाँ पे ऐड करने वाला हूँ क्लाइंट के पोर्टफोलियो के अंदर। यस, दो सेगमेंट के अंदर मैं बल्क में ऐड नहीं करूंगा अभी के लिए, स्लो एंड स्टेडीली बल्क करूंगा, लेकिन यस मैं यहाँ पे ऐड करने की सोच रहा हूँ। ओके, तो फोकस जरूर करना, ये दो जो स्टॉक है Bajaj Finance एंड यहाँ पे ADANI WILMAR स्टॉक को एवरेज या ऐड कर सकते हैं for the long term, not for the short term. अब मैं बस ध्यान से सुनना, मैंने जैसे कि आपको एक लॉजिक बताया था कि आपको इनसाइडर ट्रेडिंग देखनी चाहिए, ठीक है, मैंने आपको हमारे वीकली एनालिसिस में बताया था कि इनसाइडर ट्रेडिंग कहां पे दिखी जा सकती है, अगर नहीं देखा ये जाके वीडियो दिखेगा। तो उसमें अगर देखोगे इनसाइडर ट्रेडिंग के अंदर यानी कि प्रमोटर स्टेक बाय करते हैं कि नहीं, तो ये डेली पता चल जाता है। देखो मेंबर्स, आज प्रमोटर ने फिर से कुछ स्टॉक्स खरीदे 17 मई को, 2600 क्वांटिटी केपीआई ग्रीन यानी कि केपीआई ग्लोबल के अंदर। तो ये देख सकते हैं मेंबर्स यहाँ पे जो इनसाइडर बाइंग है वो होती हुई दिखाई दी है। तो स्टॉक को फोकस जरूर करना केपीआई ग्रीन को, ये स्टॉक कंटिन्यूअसली रोज ऊपर जा रहा है, फ्रॉम द लोअर लेवल 380 से 480 चला गया है। सपोर्ट है स्टॉक के अंदर और स्टॉक और ऊपर जा सकता है। मुझसे पूछे सर क्या शॉर्ट टर्म के लिए खरीदारी करे? देखो थोड़ा वॉलेटाइल है, शॉर्ट टर्म के लिए मैं अगर मुझसे पूछे तो कम से कम 5-6% का स्टॉप लॉस रखना अगर करनी है, और 5-6% का टारगेट रखना अगर आपको करनी है, और बल्क में मैं अभी ना बोलूंगा। ओके, और अगर कोई फंसा हुआ है तो अभी क्या बोल सकते हैं, देखो एक बात समझो, अगर कोई इनसाइडर बाइंग करते हैं ना प्रमोटर और स्टॉक ऊपर जाता है ना, और मान लो वो स्टॉक के अंदर आप फंस चुके हैं, ठीक है, एबीसी स्टॉक हो, अब फंस चुके हैं, तो आप एवरेज कर लेना, समझ रहे हो। इसका मीनिंग क्या हुआ, अगर प्रमोटर बाय कर रहे हैं, अगर स्टॉक ऊपर भी जा रहा है, इसका मीनिंग है देखा देखी हो रही है और देखा देखी में भाव बढ़ रहा है। आप बोले ना कि देखा देखी में भाव बढ़ता है, वैसे ही आपको देखना है कि स्टॉक ऊपर जाता है तो आपको एवरेज कर लेना है बिना पूछे, समझ गए। तो ये बात ध्यान में रखना। और स्टॉक यहाँ पे एवरेज कर सकते हैं, तो मुझसे पूछे तो लॉन्ग टर्म के लिए अभी पॉजिटिव हो चुका है स्टॉक, और चांसेस है कि शायद ये स्टॉक आने वाले कुछ महीनों के अंदर 650 तक जा सकता है। ओके, तो केपीआई ग्रीन पॉजिटिव है।
अब दोस्तों ध्यान से देखना, एलआईसी की बात कर लेते हैं, प्रॉपरली बात कर लेते हैं एलआईसी की। एग्जैक्टली एलआईसी लिस्टिंग आठ परसेंट डाउन, फिर ऊपर गया था, फिर से आठ परसेंट डाउन, और ये स्टॉक कहाँ पे आ गया? एलआईसी का स्टॉक 875। जैसे कि बताया था कि एलआईसी मेरे हिसाब से 900 के नीचे क्लोजिंग हुआ और 900 के नीचे ही क्लोजिंग होता हुआ दिखाई दिया एलआईसी का स्टॉक। अब दोस्तों ध्यान से सुनना, सीरियस नोट पे बोलूंगा, बहुत सारे लोगों ने एलआईसी को खरीदा होगा, अभी भी फ्रेश बाय किया होगा, या तो किसी ने होल्डिंग की होगी IPO के अप्लाई के बाद भी। मेरे भाई जितना लॉस मिले ऑन अ सीरियस नोट, ठीक है, बुक कर लो, या तो 850 का स्टॉप लॉस रखो और पुल बैक में एग्जिट कर लो, कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट कर लो, सेफ हो जाता है। सीरियस नोट पे बोलूंगा, स्टॉक है ना, आपको कुछ ही महीनों के अंदर, कुछ ही सालों के अंदर ये स्टॉक 600 के नीचे आएगा। इसकी फेयर वैल्यू यहाँ पे 600 के नीचे है, अप्रोक्सीमेटली 500 है। अगर कोई बोलता है ना कि इसकी फेयर वैल्यू 1000 है, देखो मैं बस आज सुना था मैंने न्यूज़ चैनल के अंदर, ध्यान से सुनना जो बोलने वाला हूँ। आज मैंने न्यूज़ चैनल के अंदर सुना था कि ये स्टॉक की फेयर वैल्यू मिनिमम, मिनिमम से मिनिमम 1000 है, ठीक है, चलो मिनिमम से मिनिमम 1000 मैंने मान ली, ओके। तो मेरे भाई स्टॉक आठ परसेंट क्यों क्रैश किया, खुद सोचो, समझ रहे हो? कोई पागल तो है नहीं कि ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। अगर मिनिमम से मिनिमम स्टॉक यहाँ पे 1000 है तो ऊपर क्यों नहीं गया? सिंपल लॉजिक है, ठीक है। तो बात समझना, कोई खरीदना नहीं चाहता स्टॉक, हमेशा इसकी वजह से फॉल करता है। स्टॉक फॉल क्यों करता है? क्योंकि कोई खरीदार नहीं है, बिकवाली ज्यादा हो रही है, ओके। तो मुझसे पूछिए मेरे भाई ये स्टॉक क्रैश हो सकता है on a serious note. Sir पूछे क्रैश क्यों हो सकता है? क्योंकि इसकी फेयर वैल्यू 500 है, ओवर वैल्यूड पीई है, ठीक है, price to earning over valued है, इसी की वजह से ये स्टॉक क्रैश हो सकता है, ठीक है। ऊपर के लेवल से गवर्नमेंट का है स्टेक मेन, ठीक है। तो गवर्नमेंट क्या प्रॉब्लम करती है वो आप सभी को पता है। मोस्टली जो गवर्नमेंट स्टॉक्स होते हैं वो अंडर वैल्यूड ट्रेड करते हैं। कितने? 3 से 4 पीई के ट्रेड करते हैं। कितने मेंबर्स? 3 टू 4 पीई पे ट्रेड करते हैं गवर्नमेंट के स्टॉक्स। विश्वास नहीं है, स्क्रीनर में जाके देखिए कौन से स्टॉक गवर्नमेंट के हैं, 3 से 4 पीई के ट्रेड करते हैं। और ये तो 100 की पीई पे ऊपर ट्रेड करता है। अगर सिर्फ 3 से 4 की पीई ट्रेड करने जाए ना तो मेरे भाई ये स्टॉक 100 रुपए में बिकेगा, 100 से नीचे बिकेगा, समझ रहे हो? तो मुझसे पूछे ये ओवर वैल्यूड है, दुनिया से ओवर वैल्यूड है। WPI inflation, अब मैं बस ये थोड़ी खतरनाक चीज हो जाती है। ये WPI inflation के डेटा बहुत ही खतरनाक नेगेटिव है, 17 साल के रिकॉर्ड को तोड़ चुका है। अब मैं बस शायद ये मार्केट में नेगेटिव इंपैक्ट कर सकता है कल के दिनों के अंदर। हालांकि अगर डाउ जोन्स देखने जाए तो 300 पॉइंट से डेढ़ सौ पॉइंट आ चुका है। एग्जस्ट निफ्टी भी थोड़ा गैप डाउन बता रहा है, तो शायद एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है मार्केट के अंदर, ओके। तो बात ध्यान में रखिएगा।
VIKAS Ecotech, अब दोस्तों ध्यान से सुनना, VIKAS इकोटेक हमारा छोटू पेनी स्टॉक है। स्टॉक की कंपनी जो है उन लोगों ने 20 करोड़ का ऑर्डर जीता है, जो काफी तक पॉजिटिव है। एक बार एक बार VIKAS इकोटेक देख लेते हैं, ताकि हमारे रिटेल निवेशक बहुत सारे पूछ रहे थे कि सर क्या करना चाहिए। देखो एक बात सुनो, ध्यान से सुनना जो बोलने वाला हूं, स्टॉक को कुछ क्वांटिटी ऐड करके भूल जाओ, ठीक है, as a zero to hero समझ लो, ठीक है। मान लो आप एक स्टॉक में लाख रुपए निवेश करते हैं या बीस हजार निवेश करते हैं, मैं बोलूंगा इसमें तीन हजार निवेश करके भूल जाओ। अगर भूल सकते हो तो भूल जाओ, ठीक है। यह स्टॉक तीन रुपए का स्टॉक है ना, पौने चार रुपए का, दिसंबर तक यह स्टॉक शायद नौ से दस रुपए के ऊपर जाना चाहिए, ठीक है। लेकिन बल्क में मत ऐड करना। देखो एक बात समझो, जो पब्लिक का माइंडसेट होता है ना, रिटेल निवेशक या कोई भी पब्लिक जो इन्वेस्ट करती है, मान लो आप लाखों में निवेश करते हैं, ठीक है, तो रोज आप देखोगे मेरे भाई स्टॉक ऊपर गया, मेरा मेरा स्टॉक ऊपर गया, ऊपर गया। अगर आप बल्क में लोगे तो आपको टेंशन आएगा ना, और पांच परसेंट भी फॉल कर गए तो मेरे भाई आप रोज पूछोगे सर क्या करना है, समझ रहे हो। तो इसमें इतना अमाउंट रखो कि आप भूल सकते हो, ठीक है। आपको देखना ही नहीं है, रोज देखना ही नहीं, आपके रेगुलर कामकाज को देखना ही नहीं है जो आप रेगुलर करते हैं, उसके अलावा ये स्टॉक को नहीं देखना है, ठीक है। अगर ऐसा कर सकते तो इतना करके भूल जाओ ये स्टॉक को करंट लेवल पे, समझ गए। ये एक छप्पर फाड़ रिटर्न देखी जा सकता है, ओके। तो बात ध्यान में रखना। अबोट इंडिया, अब दोस्तों ध्यान से सुनना, ये हमारा one of the best stock है। As a disclaimer WhatsApp members को लॉन्ग टर्म के लिए प्रोवाइड किया है। अभी छप्पर फाड़ू नंबर है, कितने मेंबर्स, खतरनाक फोर्टी परसेंट का जंप यहाँ पे नंबर में दिखाई दिया है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग नंबर है। मुझसे पूछे सर क्या करना चाहिए, तो इसको तो ऐड कर लो, ठीक है। जो लॉन्ग टर्म ट्रेडर्स है या लॉन्ग टर्म रिटेल निवेशक है, मेरे भाई देखो एक बात समझो, लॉजिक बताऊंगा, फोकस करना। मैंने जैसे कि हमेशा आपको एक बात सिखाई है, रिटेल निवेशक सुनना, एक बात सिखाई है कि कोई भी स्टॉक अगर फॉल करता है ना, ठीक है, तो वर्टिकल ऊपर नहीं जाता, समझ रहे हो। वो क्या करता है, फॉल होने के बाद पुल बैक करके साइडवेज चला जाता है, जैसे कि आपको यहां पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। मैं आपको थोड़ा सा साइड पे करूंगा, देखो गया साइडवेज, ओके। तो अभी यहां पे बेस बन चुका है, यानी कि रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो मुझसे पूछे ना कि सर रिस्क टू रिवॉर्ड कितना है, मेरे भाई पांच परसेंट की शायद रिस्क होगी, कितनी, सिर्फ फाइव परसेंट की फॉलिंग मार्केट में या क्रैश मार्केट में, लेकिन रिवॉर्ड आपको नाइन्टी फाइव परसेंट मिलेगा। इसको मिस मत करना, ठीक है, ऑन सीरियस नोट मिस मत करना। स्टॉक यहां से पच्चीस हजार से अट्ठाईस हजार तक जा सकता है एक साल के अंदर। इसको ऐड कर दो अगर है तो, एवरेज कर लो अगर आप लॉस में है तो। ये बंदा बहुत ही खतरनाक ऊपर जा सकता है, वो समझ लेना, ओके। लेकिन लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म के लिए नहीं, लॉन्ग टर्म।
अब मैं बस फटाफट यहाँ पे कुछ स्टॉक्स ले लेते हैं, ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन आंसर लेंगे। देखो, भारती एयरटेल के बहुत ही स्ट्रॉन्ग नंबर है, प्रॉफिट 164 परसेंट जंप किया है। मुझसे पूछे तो छप्पर फाड़ू प्रॉफिट है। कल भारती एयरटेल का स्टॉक पाँच से सात परसेंट ऊपर जरूर जाना चाहिए, लेकिन ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग आएगी कि नहीं ये कहना मुश्किल है, ठीक है, लेकिन जाएगा जरूर। मुझसे पूछे तो मेरे भाई स्टॉक को होल्ड करना, स्टॉक यहाँ से 760 780 तक जा सकता है कुछ ही दिनों के अंदर डेफिनेटली, ओके। और अगर ऐड करने लॉन्ग टर्म के लिए 640 पे ऐड कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन ऊपर जाएगा कल। मिंडा कॉप, अब मैं बस ध्यान से सुनना, मिंडा कॉप के बहुत ही छप्पर फाड़ू नंबर है। अगर आप देखने जाए तो ईयर टू ईयर बेसिस पे भी प्रॉफिट है। देखो तेरह करोड़ से 76 crore year to year basis पे, और क्वार्टर एंड क्वार्टर में 70 से 76 करोड़, तो प्रॉफिट पॉजिटिव है। मुझसे पूछे तो ये स्टॉक का बॉटम बन चुका है 175 का, इससे बहुत ज्यादा नीचे नहीं जाएगा। स्टॉक को अगर है होल्ड कर सकते हैं, स्टॉक 275 300 तक जा सकते हैं, आ, मेरी सबसे दिवाली तक जा सकता है, ठीक है, तो होल्ड कर सकते हैं। अब मेंबर्स ध्यान से सुनना, वन ऑफ द बेस्ट शायद पेनी स्टॉक है। मैं ट्राई करूंगा इसको वीकली जो हमारे सैटरडे संडे के एनालिसिस है उसमें एक पेनी स्टॉक बताऊंगा, छोटू स्टॉक, ठीक है, जिसमें श्याम सेंचुरी का स्टॉक आ जाएगा, ओके। तो फोकस करना मेरे भाई 900 परसेंट का प्रॉफिट जंप, मेरे ये तो एक पागलपंती है, देख सकते हैं 900 परसेंट का प्रॉफिट जंप है, सेल्स में इंक्रीज हुई है। तो मैं बस इसको फोकस करना श्याम सेंचुरी को, कल ये छप्पर फाड़ू जा सकता है और शायद सर्किट टू सर्किट में घुस सकता है ये श्याम सेंचुरी का स्टॉक, ठीक है। देखो मैं बस यहाँ पे स्टॉक नीचे के लेवल से, ये काफी नीचे के लेवल से ऊपर है, सात रुपए का स्टॉक अभी बाईस रुपए तीस रुपए पे ट्रेड करा है, चांसेस है कि ये स्टॉक फिफ्टी तक जा सकता है। तो बल्क में ऐड मत करना members, as a serious note, bulk में ऐड मत करना, अभी मार्केट वीक है। लेकिन अगर कुछ क्वांटिटी रखना चाहते हैं तो जैसे कि VIKAS इकोटेक में रखी थी वैसी क्वांटिटी यहाँ पे रख के भूल जाएगा अगर आपको कल मिलता है, और चांसेस है ये स्टॉक यहाँ पे फिफ्टी सिक्सटी प्लस जा सकता है, ठीक है, लॉन्ग टर्म के लिए, of course not short term, long term के लिए। तो मेंबर्स ये सभी स्टॉक यहाँ पे न्यूज की वजह से फोकस में रह सकते हैं। और फटाफट कुछ व्यूअर्स के क्वेश्चन ले लेते हैं, यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं। देखो ये पर्सन ने मल्टीपल टाइम्स पूछा है, जैसे कि हम लोगों ने बोला था भाई आप ऐसा तो मल्टीपल टाइम्स पूछ सकते हैं, अगर मैं मिस कर देता हूँ तो मैं आपको आंसर दे देता हूँ ZOMATO के अंदर क्या करना चाहिए। देखो एक बात समझो, मैंने आपको तीन चीजें बताई हैं। ZOMATO को दो तीन लेवल पे ऐड करना है, एक फिफ्टी रुपीज पे, एक फोर्टी रुपीज पे, एक सिक्सटी रुपीज पे, समझ रहे हो। तो स्टॉक अगर आपके पास है, नहीं ऐड किया है तो करंट लेवल पे ऐड कर सकते हैं, और एक सेकंड इंस्टॉलमेंट फोर्टी रुपीज पे ऐड कर देना, ठीक है। और अगर आपके पास है, आपने एवरेज नहीं किया है तो एक छोटी सी क्वांटिटी आप यहाँ पे एवरेज कर सकते हैं ZOMATO के अंदर।
क्लियर? लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए रखो, होल्ड करके भूल जाओ। ये स्टॉक 56 का नहीं 560 का है। कितना? 560। जो पेटीएम ट्रेड करता है ना मेरे भाई, वही प्राइस का आसपास का स्टॉक है, समझ रहे हो। लेकिन अभी वेट एंड वॉच कर लो, अगर है तो थोड़ा बहुत एवरेज जरूर कर सकते हैं स्टॉक के अंदर, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए नहीं। शॉर्ट टर्म में कोई मोमेंटम स्टॉक में नहीं है, ठीक है। सेकंड यहाँ पे क्वेश्चन आ जाता है, सर यहाँ पे आ, एक प्रॉपर क्वेश्चन चेक कर लेते हैं। देखो यहाँ पे, ठीक है, तो सर मैं ये IPO लेके फंस चुका हूं, बहुत नीचे आ चुका है, क्या करना चाहिए? देखो एक बात समझो, ये जो एएमसी का IPO है ना, H D F C, A M C, Nippon Life, वो उसमें सिर्फ निपॉन लाइफ पॉजिटिव अभी दिखाई दे रहा है, बाकी सभी एएमसी स्टॉक क्रैश है। और ये तो मतलब रोज नया लो लगा रहा है, कितना? रोज नया 52 वीक लो लग रहा है, ठीक है। मतलब 2-3 महीने के बाद देखोगे और 52 वीक लो बन जाएगा। इससे बेटर एक सजेशन देता हूं, देखो मैं बस लेना नहीं लेना आप पे डिपेंड है, लेकिन एक सजेशन देता हूं। इसमें जो भी निवेश किया है ना, ठीक है, 40% एग्जिट करके अदानी विलमार को करंट लेवल पे ऐड करके भूल जाओ। कौन सा? अदानी विलमार को करंट लेवल पे ऐड करके भूल जाओ। अदानी विलमार नीचे है तो भी पैनिक मत करना, ठीक है। ये स्टॉक आपको यहाँ पे मुझसे पूछा तो ये स्टॉक 600 का स्टॉक 1200 और 1500 तक जा सकता है। तो मोस्ट ऑफ द आपका जो लॉस है, ठीक है, वो मुझसे पूछा तो यहाँ पे कवर हो सकता है, ठीक है। लेकिन एक साथ एग्जिट मत करना, छोटी छोटी इंस्टॉलमेंट में एग्जिट करना, ताकि आप बल्क में लॉस बुक ना करो, समझ रहे हो। बड़े प्लेयर्स भी ऐसा ही करते हैं, हमेशा एग्जिट करते हैं तो छोटी छोटी क्वांटिटी में एग्जिट करते हैं। तो आपको भी ऐसा ही करना है, बल्क में एग्जिट मत करना, छोटी छोटी क्वांटिटी में एग्जिट कर सकते हैं, ठीक है। रेणुका, सर रेणुका को एवरेज करना चाहिए क्या? यहाँ पे किसी ने पूछा था, एक बार चेक कर लेते हैं। देखो यहाँ पे Angel BROKING, रेणुका और जीएसडब्ल्यू। देखो Angel BROKING को एवरेज कर सकते हैं, मैंने व्हाट्सएप ग्रुप में आज फॉरवर्ड कर दिया था। जीएसडब्ल्यू को थोड़ी क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं और रेणुका, मैंने आपको रेणुका में कुछ लेवल्स बताए थे, फोर्टी रुपीज का लेवल, I am sure आपको याद होगा, ठीक है। यह स्टॉक एग्जैक्टली फोर्टी रुपीज से घुमा है, देखो यहां से एग्जैक्टली मतलब डिट्टो एग्जैक्टली फोर्टी लेवल से ऊपर वो चला गया है। अगर मान लो ये थोड़ा ऊपर जाके नीचे आता है तो आप एवरेज कर सकते हैं, अगर मिस हो चुका है फोर्टी रुपीज का लेवल, ठीक है। कल शायद फिफ्टी टू फिफ्टी थ्री तक जा सकता है, उसके बाद फॉल कर सकता है, ठीक है। तो नीचे आता है स्टॉक 48 पे आता है तो वहां पे आप एवरेज कर सकते हैं अगर मिस हो चुका है तो, या तो आप रिजल्ट तक का वेट कर सकते हैं। रिजल्ट बहुत ही नजदीक है, 10 दिन के बाद स्टॉक के रिजल्ट है। के ई आई इंडस्ट्रीज, अब मैं बस किसी व्यूअर्स का क्वेश्चन था कि सर के ई आई में क्या करना चाहिए, यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं।
देखो मेंबर्स, यहाँ पे नज़ारा टीसीएस की भी क्वेश्चन है, तो आज वीडियो के एंड में टीसीएस और नज़ारा भी ले लेंगे, लेकिन केईआई की बात कर लेते हैं। सर केईआई के अंदर आप ऐड करना चाहिए क्या? देखो मेंबर्स, केईआई के नंबर आ चुके हैं, नंबर पॉजिटिव थे, सरप्राइजिंग नंबर थे, स्टॉक ऊपर जा रहे हैं, आप करंट लेवल पे कुछ क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। स्टॉक के टारगेट 1600 तक के हैं, अगर ये खुदा न खास्ता नीचे आ गया तो 1000 के नीचे 900 पे ये स्टॉक को ऐड कर सकते हैं। अभी करंट लेवल पे लॉन्ग टर्म के लिए डेफिनेटली ऐड कर सकते हैं कि ये इंडस्ट्रीज को। नज़ारा एंड यहाँ पे टीसीएस, नज़ारा एंड टीसीएस आखिरी दो स्टॉक, उसके बाद अदानी ग्रुप एक बार देख लेते हैं। देखो मेंबर्स, जैसे कि बोनस का अनाउंसमेंट हुआ था, स्टॉक ऊपर गया था, बाद में दो दिन साइडवेज हो गया। अभी आपको क्या करना है, स्टॉक अगर आपने लेके रखा है, स्टॉक एवरेज नहीं किया तो स्टॉक को एवरेज कर देना। अभी अगर पूछे सर लॉन्ग टर्म के लिए ऐड करना चाहे कर सकते हैं डेफिनेटली, लेकिन दो इंस्टॉलमेंट में ऐड करना, ठीक है। मुझसे पूछे तो शायद ये स्टॉक का बॉटम बन चुका है वन थाउजेंड रुपीज का, चांसेस है यहां से थोड़ा साइडवेज चला जाएगा, फिर ऊपर जा सकता है। ओके, मोनोपोली स्टॉक है, मोनोपोली कंपनी है, डेफिनेटली आप स्टॉक में ऐड कर सकते हैं। और मेंबर्स ADANI WILMAR का स्टॉक, ठीक है, मैं फिर से बताना चाहूंगा, वीडियो के स्टार्टिंग में जो बोला था कि आप अदानी स्टॉक को, ADANI WILMAR को लॉन्ग टर्म के लिए एवरेज नहीं किया है या फ्रेश खरीदारी नहीं किया लॉन्ग टर्म के लिए, अगर सजेशन पूछे तो मैं यहाँ पे रिकमेंडेड करना चाहूंगा इसको, स्टॉक को फोकस कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, स्टॉक यहाँ से डबल हो सकता है, ठीक है। तो कुछ क्वांटिटी एज अ डिस्क्लेमर मैं कल क्लाइंट के पोर्टफोलियो में ऐड करने वाला हूं, अगर आप इंटरेस्टेड है कर सकते हैं। स्टॉक यहां से एक छप्पर फाड़ू रिटर्न में जा सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए नहीं, ठीक है। शॉर्ट टर्म में बी सेगमेंट में है तो आप थोड़ा फंस सकते हैं। अदानी पावर की बात करने जाए तो ये स्टॉक एक प्रॉपर रेजिस्टेंस पे आ चुका है। कल अगर गैप अप ओपन होता है तो शायद प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, और अगर मान लो नहीं आई, ठीक है, तो मेरे भाई ये स्टॉक फिर 310, 320, 340 तक जा सकता है। अदानी पावर अगर है तो होल्ड कीजिएगा, चांसेस है कि स्टॉक में साइडवेज जा सकता है, यहां से ऊपर आके साइडवेज जा सकता है, फ्री टाइम स्पेंड करके ऊपर जा सकता है अदानी पावर का स्टॉक, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए मेंबर्स यहाँ पे वीडियो आज का क्लोज करता हूँ। होप आज का वीडियो समझ चुके होंगे जो मैंने आपको समझाने की कोशिश की। फिर कोई क्वेरी रह जाती है कमेंट कीजिएगा। और अगर नया जो IPO आ रहा है, ठीक है, उसमें अप्लाई करना है कि नहीं, बहुत सारे पूछ रहे थे, तो मैं आपको यहाँ पे, ठीक है, जो हमारी टेलीग्राम चैनल है उसमें मैसेज छोड़ दूंगा, आप चेक कर सकते हैं। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।